पिछले पार्ट में हम लोग Indian Civilization And Culture को यहाँ तक समझ चुके थे। तुमने अगर वो पार्ट नहीं समझा है तो सबसे पहले उस पार्ट को देख लो। इससे पहले के सभी पार्ट्स का Link नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है और ऊपर मैं आई बटन में भी दे रहा हूँ। इस वीडियो में हम लोग इसके आगे समझना शुरू करते हैं। इसके आगे गांधी जी लिखते हैं, the Indian civilization as described by me has been so described by its votaries. In no part of the world and under no civilization have all men attained perfection. यहाँ गांधी जी कह रहे हैं कि Indian Civilization जैसा मेरे द्वारा डिस्क्राइब्ड है, यानी कि जैसा मैंने इसे डिस्क्राइब किया है, जैसा मैंने इसका वर्णन किया है, हैज बीन सो, उसी तरह से डिस्क्राइब्ड बाय इट्स वोटरीज। वोटरीज कहा जाता है भक्त को, जो कि उसको पूजते हैं, जो कि उसे बहुत महान मानते हैं। तो भारत की जो महानता की पूजा करते हैं, उन्होंने जैसे वर्णन किया है Indian Civilization को, भारत की सभ्यता को, वैसा ही मैंने भी वर्णन किया है। इसके बाद वो कहते हैं कि in no part of the world, दुनिया के किसी भी हिस्से में ऐसा नहीं है और ना ही किसी सिविलाइजेशन में ऐसा हुआ है कि सारे मेन, यानी कि उस सभ्यता के जितने भी लोग हों, वो सभी पूर्णता प्राप्त कर लें। परफेक्शन यानी कि जिसमें कोई त्रुटि ना हो, कोई गलती ना रह जाए। अटेन का मतलब होता है हासिल करना, प्राप्त करना। तो यहाँ गांधी जी कह रहे हैं क्या कि किसी भी सभ्यता में या दुनिया के किसी भी हिस्से में ऐसा नहीं हुआ कि सारे लोग परफेक्ट हो जाएं। The tendency of Indian civilization is to elevate the moral being, that of the Western civilization is to propagate immorality. यहाँ एक शब्द आया हुआ है टेंडेंसी। टेंडेंसी का अर्थ होता है प्रवृत्ति। प्रवृत्ति का मतलब हुआ किस तरफ उसका झुकाव होता है, वो क्या करना चाहता है। तो tendency of Indian civilization is to elevate the moral being, यानी भारतीय सभ्यता की प्रवृत्ति कैसी है, इसका नेचर कैसा है, तो ये एलिवेट करने वाला है किस चीज को, मोरल बीइंग को। तो एलिवेट करने का अर्थ होता है ऊपर उठाना। तुम रेलवे स्टेशन पर जब गए होगे तो तुमने ऐसी सीढ़ियां जरूर देखी होंगी जो कि खुद ब खुद ऊपर की तरफ जाती हैं। इन्हें स्वचालित सीढ़ी कहा जाता है। ये जो सीढ़ियां होती हैं इंग्लिश में इन्हें एलिवेटर कहा जाता है। वो इसी एलिवेट से बनता है। तो एलिवेट का अर्थ हुआ ऊपर उठाना और एलिवेटर यानी ऊपर उठाने वाला। तो भारतीय सभ्यता किस चीज को ऊपर उठाती है? तो मोरल बीइंग्स को, नैतिकता को। That of the western civilization. और यही चीज अगर पश्चिमी सभ्यता की देखें तो इज टू प्रोपेगेट इमोरलिटी। तो पश्चिमी सभ्यता की प्रवृत्ति कैसी है, उसका नेचर कैसा है, तो प्रोपेगेट, प्रोपेगेट मतलब होता है बढ़ाना, फैलाना उस चीज को। तो प्रोपेगेट करती किस चीज को, इमोरलिटी को। इमोरलिटी का अर्थ होता है अनैतिकता, ऐसी चीजें जो समाज में सही ना मानी जाती हों।
The latter is godless, the former is based on a belief in God. So understanding and so believing. It behoves every lover of India to cling to the old Indian civilization, even as a child clings to the mother's breast. The latter is godless. देखो लेटर की स्पेलिंग तीन तरह की मिलेगी तुम्हें इंग्लिश में। एक होगा L A T E R, इस लेटर का अर्थ होता है बाद में, यानी कि जब भी ये शब्द यूज किया जाएगा उसके बाद लग जाएगा बाद। जैसे 5 इयर्स लेटर, 5 साल बाद, 2 मंथ्स लेटर, 2 महीने के बाद। और एक लेटर तुमने पढ़ा होगा L E double T E R, ये जो लेटर होता है इसका अर्थ होता है चिट्ठी, पत्र, जिसको कि लेटर राइटिंग वगैरह भी करते हो तुम। एक लेटर ये है यहाँ पर, इसका मतलब होता है बाद वाला, दूसरा। तो यहाँ पर हमने ये कहा कि द लेटर इज गॉडलेस, तो किस लेटर की बात कर रहे हैं ये? तो जो पिछला है। तो यहाँ पर गांधी जी ने दो सिविलाइजेशंस की बात की, इंडियन सिविलाइजेशन और वेस्टर्न सिविलाइजेशन। तो इसमें बाद वाला कौन सा है? तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन। तो यहाँ पर लेटर शब्द उसी बाद वाले सिविलाइजेशन के लिए यूज किया गया है। तो लेटर क्या है? गॉडलेस है, यानी वो ईश्वर विहीन है, उसमें ईश्वर को नहीं मानते। द फॉर्मर यानी पहले वाला, पहले वाला कौन सा था? तो इंडियन सिविलाइजेशन। तो former is based on a belief in God, वो ईश्वर में यकीन पर आधारित है। वो जो सिविलाइजेशन है भारत की, वो ईश्वर पर विश्वास करती है। So understanding and so believing, यानी कि जैसी समझ होती है वैसा ही विश्वास होता है। तो जिस सिविलाइजेशन के लोगों की जैसी समझदारी है उन्होंने वैसा विश्वास बना रखा है। जिस सिविलाइजेशन में लगा कि ईश्वर को मानना चाहिए उन्होंने ईश्वर को माना, जिन्हें लगा कि नहीं मानना चाहिए उन्होंने नहीं माना। It behoves every lover of India to cling to the old Indian civilization even as a child clings to the mother's breast. कहने का मतलब क्या हुआ? बिहोव मतलब होता है जोड़े रखना, ठीक है। तो ये क्या करता है, भारत से प्यार करने वाले हर इंसान को क्या चीज की तरफ जोड़े रखता है? तो cling to the old Indian civilization. Cling मतलब होता है बिल्कुल कसकर पकड़े रखना, जकड़े रखना। तो क्या करने के लिए? तो ये भारत की पुरानी जो सभ्यता है, ओल्ड इंडियन सिविलाइजेशन, उससे ये सबको जकड़े रखने के लिए प्रेरित करता है। किस तरह से? Even as a child clings to mother's breast, जैसे कि एक बच्चा अपनी माँ के सीने से बिल्कुल जकड़ कर जुड़ा है, उसी तरह ये जो विश्वास है भारत के लोगों का, यह इसे भारत की पुरानी सभ्यता से जोड़े रखने में मदद करता है। इसके बाद गांधी जी कहते हैं कि I am no hater of the West, I am thankful to the West for many a thing I have learned from Western literature. Gandhi ji कहते हैं कि मुझे पश्चिम से कोई नफरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि मुझे पश्चिम से पूरी तरह मैं नफरत करता हूं और मैं कहता हूं कि उसे खत्म ही कर दिया जाए। I am thankful to the West, मैं वेस्ट का, मैं पश्चिम का बहुत तरह से धन्यवाद देता हूं, क्योंकि मैंने बहुत सारी चीजें हैं जो कि पश्चिमी सभ्यता से सीखी हैं।
यानी कि पश्चिमी साहित्य जो है वो बहुत अच्छा है, वहाँ से बहुत सारे राइटर्स हैं जिसका कि नाम तुम बाकायदा भी पढ़ते होगे, तुम्हारे सिलेबस में भी दिया गया है कई लोगों का। शेक्सपियर हैं या फिर जॉन कीट्स हैं, वर्ड्सवर्थ हैं, या फिर इस तरह के जो जितने भी राइटर तुम्हें दिखते हैं ये सभी वेस्टर्न लिटरेचर के हैं। तो इनसे हमने बहुत कुछ सीखा है। तो वही गांधी जी कहते हैं कि वेस्टर्न लिटरेचर ने भी हमें बहुत कुछ सिखाया है, इसलिए मैं पश्चिम से कोई नफरत करता हूँ ऐसा नहीं है। But I am thankful to modern civilization for teaching me that if I want India to rise to its fullest height, I must tell my countrymen frankly that after years and years of experience of modern civilization, I have learnt one lesson from it, and that is that we must shun it at all costs. लेकिन मैं आधुनिक सभ्यता का शुक्रगुजार हूँ। I am thankful to modern civilization for teaching me, मुझे ये सिखाने के लिए कि इफ आई वांट इंडिया, अगर मैं चाहता हूं कि Bharat to rise to its fullest height, मैं चाहता हूं अगर कि भारत जो है इसका उदय सर्वोत्तम ऊंचाई तक हो, ये जितना ऊपर उठ सकता है वहां तक ऊपर उठे, तो I must tell my countryman, तो मुझे अपने देशवासियों से कहना होगा फ्रैंकली, बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में कि after years and years of experience of modern civilization, कि आधुनिक सभ्यता के सालों साल के अनुभव के बाद I have learned one lesson from it, मैंने इससे एक सबक सीखा है, एक पाठ सीखा है, एंड दैट इज, और वह यह है कि we must shun it at all cost, हमें इससे हर कीमत पर दूर रहना चाहिए। शन मतलब होता है उसे दूर रहना, उससे बचना। वी मस्ट शन इट, हमें इसे अपने आप से दूर रखना चाहिए हर कीमत पर, हमें इसकी तरफ बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। इसके बाद गांधी जी खुद कहते हैं कि आखिर मैं किस मॉडर्न सिविलाइजेशन से दूर रहने की बात कर रहा हूं। What is that modern civilization? It is the worship of the material, it is the worship of the brute in us. तो कहने का मतलब हुआ कि क्या है वो मॉडर्न सिविलाइजेशन जिससे मैं दूर रहने की बात कर रहा हूं? तो it is the worship of the material. आधुनिक सभ्यता यानी कि वस्तुओं की पूजा। आजकल अपने आसपास नजर डाल के देखो, तुम सीधे सीधे देख पाओगे कि जिसके पास ज्यादा अच्छा घर है, जिसके पास ज्यादा बड़ी कार है, जिसके पास महंगे कपड़े हैं, जो ज्यादा लाइफ स्टाइल को मेंटेन रखता है, लोग उसी की रेस्पेक्ट कर रहे हैं। और लोग अपनी सारी कोशिश, सारी एनर्जी, सारा टाइम, सारा पैसा, सारा एफर्ट वो इसी चीज को जुटाने में लगा भी रहे हैं। कितने लोग हैं जो सचमुच सीखने की तरफ अग्रसर है? नहीं, हर कोई कमाना चाहता है, कमा करके सामान जुटाना चाहता है। इसीलिए गांधी जी ने कहा है कि मॉडर्न सिविलाइजेशन क्या है, तो ये वस्तुओं की पूजा है। It is the worship of the brute in us. Brute मतलब होता है जानवर, ये हमारे अंदर के जानवर की पूजा है। जानवर की पूजा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि अभी के समय में इंसान के अंदर दया देखने को नहीं मिलती।
दया भाव खत्म हो चुका है। उसे किसी भी कीमत पर चाहिए, उसे किसी भी कीमत पर बस कामयाबी चाहिए। और इन्हीं चीजों के कारण क्या हो रहा है कि हमारे समाज में बहुत सारे क्राइम्स देखने को मिलते हैं हमें। आए दिन तुम्हें लूट खसोट, मारपीट, झगड़ा, बलात्कार, हत्या, ये सारी चीजें क्यों देखने को मिल रही हैं? क्योंकि आज की सभ्यता हमें उसी तरफ लेकर के जा रही है। It is unadulterated materialism and modern civilization is nothing if it does not think at every step of the triumph of material civilization. It is unadulterated materialism and modern civilization is nothing if it does not think at every step of the triumph of material civilization. Gandhi ji कह रहे हैं कि आधुनिक सभ्यता क्या है, तो ये अनएडल्टरेटेड मटेरियलिज्म है। अनएडल्टरेटेड का अर्थ होता है बिना मिलावट के, ये बिना मिलावट का एक भौतिकवाद है। And modern civilization is nothing if it does not think at every step of the triumph of material civilization. और आधुनिक सभ्यता कुछ भी नहीं है अगर ये हर स्टेप पर मटेरियल सिविलाइजेशन के प्रोग्रेस के बारे में न सोचे, उसकी जीत के बारे में न सोचे। ट्रायम्फ का अर्थ होता है जीतना, जीत, विजय। तो ये हर कदम पर मटेरियल सिविलाइजेशन के विजय की सोचता है, ये जो अभी का मॉडर्न सिविलाइजेशन है। It is perhaps unnecessary if not useless to weigh the merits of the two civilizations. अब गांधी जी कहते हैं क्या कि ये शायद अननेसेसरी होगा, गैर जरूरी, अननेसेसरी, और परहैप्स का मतलब होता है शायद, इफ नॉट यूजलेस, अगर ये बेकार नहीं है तो, यूजलेस यानी बेकार, अगर ये बेकार नहीं है तो कम से कम ये गैर जरूरी तो है ही, अनावश्यक तो है ही कि to weigh the merits of the two civilization, कि हम दो सिविलाइजेशंस का, दो सभ्यताओं के गुणों को तुलना करें, वजन करें। वे मतलब होता है वजन करना, आंकना, मापना। तो हम दो सभ्यताओं के गुणों का, मेरिट का अर्थ होता है गुण, उसको मापें, उसको तुलना करें, ये गैर जरूरी है, इसकी कोई जरूरत नहीं होती है। क्यों भाई? तो it is likely that the West has evolved a civilization suited to its climate and surroundings, and similarly we have a civilization suited to our condition, and both are good in their own respective spheres. और इसके पीछे का कारण क्या देते हैं गांधी जी? वो कहते हैं कि ऐसा है, इट इज लाइकली, या ऐसा मालूम पड़ता है कि पश्चिम ने एक ऐसी सभ्यता का विकास किया है, has evolved a civilization suited to its climate, जो उसके जलवायु पर सूट करती है, उसके जलवायु पर जचती है, जो उसके जलवायु के अकॉर्डिंग है, उसके अनुसार है, एंड सराउंडिंग्स, जो वहाँ के वातावरण के अनुसार है। अब देखो वो लोग कोट पैंट वगैरह पहनते हैं, कोट पैंट पहनने का कारण क्या है, वहाँ का वो जो सराउंडिंग है उनका वो ठंडा होता है, इस कारण से उन्होंने वैसा दिनचर्या अपनाया हुआ है। वो बियर वगैरह रेगुलर यूज करते हैं, कारण क्या है, वो ठंड वाले जगहों पर रहते हैं। और उसी तरह से we have a civilization suited to our condition. हमारे कंडीशंस को सूट होने वाले भी हमारे एक सिविलाइजेशन थी, हमारी एक सभ्यता थी। अब हमारे यहाँ पिज्ज़ा बर्गर का कोई काम ही नहीं है, लेकिन हम यहाँ पिज्ज़ा बर्गर खाते हैं। हमारे लिए दाल चावल इनफ था, लेकिन हम उसकी तरफ ना जा करके हम फर्जी खानों की तरफ बढ़ रहे हैं। फर्जी खाने की तरफ बढ़ते हुए हम लोग डायबिटीज़ या फिर ओबेसिटी इस तरह की बीमारियों को फैलाते जा रहे हैं। And both are good in their own respective spheres. दोनों के अपनी सिविलाइजेशन थी, अपनी सभ्यता थी, अपनी जलवायु, अपने वातावरण के अनुसार, और दोनों अपनी जगह पर सही थे। अगर दोनों के ही रेस्पेक्टिव स्फेयर्स की बात करें, दोनों के ही अपने अपने क्षेत्र की बात करें, तो दोनों अपनी जगह पर बिल्कुल सही थे, लेकिन हमने अदला बदली के चक्कर में चौपट कर दिया सब कुछ। The distinguishing characteristic of modern civilization is an indefinite multiplicity of human wants. इसके बाद गांधी जी कहते हैं कि अगर हम एक खास गुण की बात करें, अगर आधुनिक सभ्यता की distinguishing characteristic of modern civilization, आधुनिक सभ्यता के एक खास गुण की बात करें तो ये एक इनडेफिनिट मल्टीप्लिसिटी की बात करता है ह्यूमन वांट्स की। इंसान के इच्छाओं का एक असीमित, एक अनिश्चित वृद्धि की बात करता है। मल्टीप्लिसिटी यानी कि उसमें वृद्धि, कितना वो गुना होकर के बढ़ता चला जाता है। देखो अपने आसपास नजर डाल करके तुम्हें क्लियरली दिखेगा कि इवन आज तुम्हारे पास किसी चीज के लिए पैसे नहीं है, कोई बात नहीं, तुम जाओ और उस चीज को ले सकते हो। किस चीज के आधार पर? क्योंकि वो तुम्हें ईएमआई पर सामान दे रहे हैं। उनका कहना है कि आपके पास पैसा नहीं है तो क्या हुआ, आप बाद में दीजिएगा। यानी जो पैसा तुम्हारे पास अभी तक आया नहीं है उस पैसे के बदले भी तुम सामान खरीद सकते हो। लोगों के तो इच्छाओं का कोई लिमिट नहीं था, पहले से ही लोग कमाते इसीलिए थे कि और सामान खरीद सकें। तो इससे अच्छा मौका क्या हो सकता था कि पैसा नहीं है तो भी अभी खरीद लो, बाद में जब पैसा आएगा तुम्हारा वो हमको दे देना। आज किसी के पास एक गाड़ी है तो वो कुछ दिन के बाद दूसरी गाड़ी लेगा, एक फ़ोन है तो जैसे ही नया फ़ोन आया वो नया फ़ोन चाहिए, एक कपड़ा है तो उसे चार बार नहीं पहन सकते क्योंकि फिर पांचवी बार वो बोर लगने लगता है। इन सारी कमियों की वजह से क्या होता है कि हम अपनी इच्छाओं को बढ़ाते चले जाते हैं, और यही है modern civilization. The characteristic ancient civilization is an imperative restriction upon and a strict regulating of these wants. और वहीं पर अगर हम प्राचीन सभ्यता की बात करें, उसके गुणों की बात करें, तो वो दो तरह के काम करता था। एक तो एक सटीक तरह से रेस्ट्रिक्शन लगाता था, इंपेरेटिव का अर्थ होता है बिल्कुल सामने से, रेस्ट्रिक्शंस लगाता था किस चीज पर, इस तरह की इच्छाओं पर।
एंड स्ट्रिक्ट रेगुलेटिंग भी करता था इन इच्छाओं का। रेगुलेट करना मतलब होता है नियंत्रित करना, उसे नियंत्रण के साथ उसे चलाना। तुम देखोगे प्राचीन सभ्यताओं में कभी-कभी मेले लगा करते थे, कभी-कभी भीड़ हुआ करती थी, फेस्टिवल्स हुआ करते थे, और इन अवसरों पर लोग नए कपड़े लेते थे, अच्छा खाना खाते थे, बाहर घूमने जाते थे और मतलब मेला उत्सव वगैरह ये सब चीज़ करते थे। इसकी वजह से क्या होता था, बाकी समय वो लोग पूरी तरह से अपने काम पर फोकस्ड होते थे, ध्यान बंटता ही नहीं था। जानते थे कि मेला नहीं है तो कोई नया चीज़ खरीदना नहीं है, जब मेला नहीं है या फिर कोई फेस्टिवल त्योहार नहीं है तो बेकार में कहीं बाहर जाना नहीं है खाने के लिए या घूमने के लिए। वो जानते थे कि अगर कोई पर्व त्योहार नहीं है तो ना ही बढ़िया पकवान की तरफ मुड़ना है, ना ही बढ़िया पार्टी की तरफ मुड़ना है। लेकिन अभी का सीन क्या है? क्या कोई इंसान पर्व त्योहार के लिए वेट करता है नए कपड़े लेने के लिए? नहीं। जिस दिन मन हुआ उठ करके चलो मॉल ले लेते हैं कपड़ा। क्या कोई अभी पार्टी करने के लिए वेट करेगा फेस्टिवल्स का? नहीं। जिस दिन मन हुआ उस दिन उठ करके चल दिया, रेस्टोरेंट्स हैं, होटल्स हैं, कर लो पार्टी, बियर बार्स बन गए हैं। पहले फेस्टिवल्स में केवल गाना बजाना हुआ करता था, अभी क्या कोई वेट करता है? नहीं। डांस बार्स बने हुए हैं, जाओ वहाँ और वहाँ जा करके डांस कर लो जिस दिन मन हुआ उसी दिन। और पहले की सभ्यता में इस पर पहले तो पूरा रेस्ट्रिक्शन था, और जब रेगुलेट किया जाता था इन वांट्स को तो बहुत ही अच्छे तरीके से स्ट्रिक्टली रेगुलेट किया जाता था, कड़ाई से, कि हाँ दशहरे के समय मेला लगेगा, दिवाली के समय हम ऐसा ऐसा करेंगे, होली के समय ऐसे करेंगे, इस तरह से चीज़ें हुआ करते थे। द मॉडर्न और western insatiableness arises really from want of living faith in a future state and therefore also in divinity. अब यहाँ गांधी जी कहते हैं कि आधुनिक या पश्चिमी जो इंसेशिएबलनेस है, इंसेशिएबलनेस का अर्थ होता है असंतुष्टि। ये जो असंतुष्टि है ये कहाँ से पैदा होती है? Arises really from want of living faith in a future state. ये एक ऐसी इच्छा पर आधारित होती है जो कि फ्यूचर स्टेट में जी रही होती है। हमेशा उसे लगता है कि कल मुझे ये चाहिए, कल मुझे ये चाहिए, कल मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए खुश होने के लिए तभी मैं खुश होऊंगा, ये सारा कुछ। देयरफॉर आल्सो इन डिवाइनिटी। और इन सारी चीज़ों की वजह से क्या होता है ना कि अपने आप में हम डिवाइन महसूस करने लग जाते हैं। गौर करके देखो, जिसके पास बड़ी कार है वो अपने आप को बहुत बड़ा मानता है, जिसके पास बहुत बड़ा बिजनेस है, बहुत ज़्यादा पैसा है, बहुत नए नए कपड़े पहन रहा है या ब्रांडेड कपड़े पहन रहा है, ये सारी चीज़ें अपने आप में एक डिवाइनिटी वाली फीलिंग देती हैं। इस वजह से लोग ऐसा कर रहे हैं। दूसरी तरफ फ्यूचर स्टेट की तरफ भागते रहते हैं। लगता है आज ये फ़ोन हो गया तो ठीक है, कुछ दिनों के बाद लगने लगेगा ये फ़ोन मिल जाए तब मुझे खुशी मिलेगी, तब मुझे खुशी मिलेगी, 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 यानी हमेशा फ्यूचर स्टेट में हम रह रहे हैं।
वहीं पर अगर हम Indian Civilization की बात करें तो the restraint of ancient और Eastern civilization arises from a belief often in spite of us in a future state and the existence of a divine power. यहाँ बात हो रही है कि रिस्ट्रेंट का अर्थ होता है संयम होना, उस पर कंट्रोल होना, लिमिट होना। The restraint of ancient और ईस्टर्न सिविलाइजेशन, प्राचीन सभ्यता या जो पूर्वी सभ्यता है इंडिया वगैरह की, वो कहाँ से आता है ये संयम? तो एक विश्वास पर कि हम भविष्य की तरफ उन्मुख भी हों और दूसरी तरफ हमारे ऊपर एक कोई डिवाइन पावर है, कोई दैवीय शक्ति है, दिव्य शक्ति है, ईश्वर का है बिल्कुल अस्तित्व है जो कि हमें देखता है। हम अपने आप में सुप्रीम नहीं है, बल्कि सुप्रीम कोई और है, एक ईश्वर है जो हमें देख रहा है। हमें उसकी उपासना करनी चाहिए और हमें विश्वास रखना चाहिए कि भविष्य में जो भी होगा बहुत अच्छा होगा। हम भविष्य में सुख की तलाश में नहीं भाग रहे हैं कि हमें ये मिल जाए तो हम खुश हो जाएंगे, ये मिल जाए तो खुश हो जाएंगे, बल्कि हम इस चीज में हैं कि हाँ भविष्य में चीजें अच्छी हो जाएंगी। Some of the immediate and brilliant results of modern inventions are too maddening to resist. But I have no manner of doubt that the victory of man lies in that resistance. इसके बाद गांधी जी अभी के समय पर अपना ध्यान खींचते हैं कि some of the immediate and brilliant results of modern inventions. अगर हम आधुनिक समय के आविष्कारों की बात करें तो उनके कुछ इतने इमीडिएट और ब्रिलियंट रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं कि खुद को रोक पाना बिल्कुल मुश्किल हो जाता है। इतना पागल बना देते हैं इंसान को कि खुद को हम रोक नहीं पाते। कैसे? तुम देखो स्मार्टफोन्स को, इतना कुछ है इसमें कि लोग खींचे चले जाते हैं इस चीज़ की तरफ। टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, टेलीविज़न आजकल पहले से ज़्यादा उन्नत हो चुका है, एंटरटेनमेंट इतना ज़्यादा है, सिनेमा हॉल्स हैं, थिएटर्स हैं, पार्क, इन सारी चीज़ों पर इतना कुछ एंटरटेनमेंट और इतना सारा मस्ती मिल जाता है लोगों को कि वो खुद को रोक ही नहीं पाते। लेकिन गांधी जी यहाँ कहते हैं कि but I have no manner of doubt, लेकिन मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है कि that the victory of man, इंसान की जीत जो है वो खुद को रोकने में ही है। रेसिस्टेंस का अर्थ होता है प्रतिरोध, प्रतिरोध का अर्थ होता है रोकना उस चीज को। अपने आप को अगर हम कंट्रोल कर सकें तभी हमारी जीत है, नहीं तो हम भागते रह जाएंगे इन चीजों के पीछे, हम कभी भी संतुष्ट नहीं हो सकेंगे। We are in danger of bartering away the permanent good for a momentary pleasure. यहाँ गांधी जी हमारा ध्यान अभी के खतरे की तरफ लगा, लेकर आते हैं कि वी आर इन डेंजर, हम खतरे में हैं। किस चीज़ के खतरे में? बार्टरिंग अवे, बार्टर का अर्थ होता है अदला बदली करना। तो क्या चीज़ की अदला बदली के कगार पर है, क्या चीज़ के अदला बदली का खतरा है? तो परमानेंट गुड, जो कि हमेशा रहने वाली अच्छाई है, जो चीज़ें कि हमें हमेशा खुशी रह, अ, खुशहाल रख सकती हैं, सुखी रख सकती हैं, उनकी अदला बदली हम करने वाले हैं मोमेंट्री प्लेजर से, कुछ क्षणों के सुख से।
गौर करके देखो, लोग अभी वीडियो गेम्स खेलते हैं, वो वीडियो गेम कितनी देर उन्हें सुख देता है? थोड़ी देर देता है, फिर उसके बाद उसका असर बिल्कुल खत्म हो जाता है। लेकिन उसके चक्कर में वो क्या करते हैं, अपने हेल्थ को नुकसान पहुंचा लेते हैं, जो कि परमानेंट एक अच्छा ही चीज हो सकती थी हेल्थ पर अगर हम काम करें तो ये हमारा साथ बिल्कुल जीवन के आखिरी समय तक देता है। दूसरी तरफ लोग थोड़ी देर के स्वाद के लिए बाहर खाना खाते हैं, चाट खा लेते हैं, बर्गर खा लेते हैं, बाहर जाकर के रोड के किनारे का खाना खा लेते हैं। उससे क्या नुकसान होता है, हमारा परमानेंट को, हमारा हेल्थ चला जाता है। लोग थोड़ी देर के सुख के लिए पार्क वगैरह चले जाते हैं, थिएटर्स चले जाते हैं, मूवीज देखने चले जाते हैं, और उससे क्या नुकसान पहुंचाते हैं वो अपने डिसिप्लिन में, अपने डेली लाइफ में। लोग थोड़ी देर अपने साथियों के साथ समय बिताने के लिए, केवल इसलिए कि दोस्त ने कहा मार्केट चलो या घूमने चलो, उस मोमेंट्री प्लेजर के लिए अपने परमानेंट पढ़ाई को डैमेज पहुंचा लेते हैं। उसका रूटीन होता है पढ़ने का, लेकिन वो उस रूटीन से डिग जाते हैं। यही सारा कुछ है जो कि अभी के समय में खतरा है। अगर हम इनसे नहीं निपट पाए तो इसका हमें बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा आगे चल करके। इस चैप्टर का Word Meaning, Objective Questions और समरी हिन्दी और इंग्लिश दोनों में वो मैंने टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा दिया है। टेलीग्राम चैनल से तुम जुड़ चुके हो तो तुम्हें अब तक ये Notes मिल चुके होंगे, और अगर नहीं जुड़े तो उससे जरूर टेलीग्राम चैनल का Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तुम्हारे टेक्स्ट बुक में जितने भी पोएम्स हैं उन सभी की समरी को मैंने एनिमेटेड वीडियोस में नरेट किया है। उन्हें तुम बार-बार देखो, 2 3 4 5 10 बार जितनी बार देख सकते हो देखो, ताकि उससे रिलेटेड कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, कोई भी समरी या फिर कोई भी क्वेश्चन आंसर जब तुम्हारे एग्जाम में आए तो वो तुमसे छूटे नहीं। मिलता हूं मैं तुमसे अगले वीडियो में इस कहानी के आखिरी पार्ट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखो, खुश रहो और कुछ नया सीखते हुए एक शानदार दिन बिताओ। Bye bye.